So hello everyone, welcome back to your channel. Well, option strategies की अनदर वीडियो में आपका स्वागत है। आज आप सीखने वाले हैं Bull Put Spread के बारे में। अभी जो हम स्ट्रैटेजीज कवर कर रहे हैं वो सारी वो स्ट्रैटेजीज हैं जब आपका मार्केट को लेकर व्यू बुलिश है तो आप इन स्ट्रैटेजीज को यूज करते हैं। आज भी जो स्ट्रैटेजी है वो आप तब यूज करेंगे जब आपका मार्केट को लेकर व्यू स्लाइटली बुलिश है। मतलब ये स्लाइटली मैंने क्यों बोला कि आप बुलिश मूव तो एक्सपेक्ट कर रहे हैं मार्केट में, बट आपको लग रहा है कि बहुत ज्यादा ऊपर तो नहीं जाएगा, जो भी आपको स्टॉक लग रहा है या आप इंडेक्स में trade करते हो, मान लो आप nifty में trade करते हो तो आपको लगता है nifty बहुत ऊपर तो नहीं जाएगा बट ऊपर जरूर जाएगा। मतलब आप 100-200 पॉइंट्स का मूव एक्सपेक्ट कर सकते हो, बट ऐसा नहीं आपको लग रहा है कि 500 पॉइंट ऊपर चला जाएगा nifty. तो अगर आप एक अपवर्ड मूव एक्सपेक्ट कर रहे हो तो आप इस स्ट्रेटेजी को यूज कर सकते हो। इनफैक्ट अगर आपको लगता है कि मार्केट हो सकता है बहुत ज्यादा ऊपर ना भी जाए, मार्केट ना साइडवेज रहे, तो अगर आपको लगता है कि मार्केट साइडवेज भी रहेगा, बहुत ज्यादा ऊपर नहीं गया, तब भी आप इस स्ट्रैटेजी से पैसा कमाने वाले हो। या फिर अगर आपको ये भी लगता है कि हो सकता है मैं गलत हो जाऊं, हो सकता है जो मेरा व्यू है वो ठीक ना भी हो, बहुत ऊपर ना जाए मार्केट, हो सकता है थोड़ी सी ही नीचे जाए, तब भी आप इस स्ट्रैटेजी से पैसा कमाओगे। मतलब हम कह रहे हैं ऊपर जाएगी तो, तो पैसा कमाएंगे ही। हम ये भी कह रहे हैं कि मार्केट अगर साइडवेज भी रहेगी तो भी हम कुछ कमा के बाहर निकलेंगे। और हम ये भी कह रहे हैं अगर हम गलत भी हो गए, हमारा व्यू था कि मार्केट ऊपर जाएगी और नहीं भी गई, हल्की फुल्की नीचे भी हो गई, तो भी फर्क नहीं पड़ता, तब भी आप पैसा कमाओगे। भाई ऐसी कौन सी स्ट्रैटेजी है? उस स्ट्रैटेजी का नाम है Bull Put Spread. अब Bull Put Spread हम बोल रहे हैं तो बुल का मतलब आपको पता है, अभी तीनों को हम डिफाइन कर देते हैं आपके लिए। बुल का मतलब है हम कह रहे हैं कि मार्केट ऊपर जाएगी। जब हम पुट की बात करते हैं तो हम पुट को खरीद भी सकते हैं, बेच भी सकते हैं। आप चाहे तो पुट को यहां पे बाय कर सकते हो और आप चाहो तो पुट को सेल भी कर सकते हो। आप पुट को बाय कब करते हो? आप पुट को बाय तब करते हो, कोई भी आपका अगर ऑप्शन है और आप जब उसका पीई देखते हो तो आप पुट को बाय तब करते हो जब आपको लगता है मार्केट में गिरावट आएगी। अभी हम पुट की बात कर रहे हैं, अभी ध्यान से समझना, अभी हमारा व्यू क्या है कि मार्केट तो भाई ऊपर जाएगी, तो हम Bull Put Spread बना रहे हैं। अब पुट का स्प्रेड का मतलब अभी समझाते हैं। स्प्रेड का मतलब होता है कि हम खरीद भी रहे हैं और हम बेच भी रहे हैं। जैसे कि आपने बुल कॉल स्प्रेड में समझा था कि आप खरीद भी रहे हो बेच भी रहे हो, तो आप पुट ऑप्शन को बाय भी करोगे और आप पुट ऑप्शन को सेल भी करोगे। Oh my god, what is this? तो आप बाय भी करने वाले हो, सेल भी करने वाले हो, और यहां पे हमने बोला हम पुट को तब खरीदते हैं जब हमें लगता है मार्केट गिरेगी, तो हम खरीदेंगे क्यों? और अगर हम पुट को सेल कर रहे हैं तो मार्केट में हम एक्सपेक्ट क्या कर रहे हैं कि मार्केट ऊपर जाएगी। ऐसा क्यों एक्सपेक्ट कर रहे हैं हम? क्योंकि पुट वो इंसान खरीदता है जो एक्सपेक्ट कर रहा है कि मार्केट में गिरावट आएगी, वो पुट खरीदता है। अब अगर आपसे किसी ने पुट खरीदा होगा तो वो चाह रहा होगा कि मार्केट गिरे, बट आप चाह रहे हो कि मार्केट बढ़े, तो इसलिए आपने पुट को सेल कर दिया। बट जब आप स्प्रेड बनाते हो, आप दोनों काम करते हो। तो सवाल ये आता है कि हमें कौन सा ऑप्शन, कौन से स्ट्राइक पर, मतलब आपने एटीएम, आईटीएम और ओटीएम समझ लिया है, I hope ये सब आपको क्लियर हो चुका है। अगर क्लियर नहीं हुआ, आई बटन पे लिंक है, आप जाके आईटीएम, ओटीएम, एटीएम क्या होता है उसे समझ सकते हो डिटेल में। तो at the money option, in the money option और out of the money option, ये तीन ऑप्शन हैं आपके पास। आपको यहाँ पे कौन सा ऑप्शन, अगर हम स्प्रेड की बात कर रहे हैं पुट का, तो कौन सा बेचना है कौन सा खरीदना है, तो बड़ा सिंपल है। आपको अगर Bull Put Spread बनाना है तो एट द money option को आप बेच देंगे, सेल कर देंगे, और आप खरीदेंगे कौन सा ऑप्शन, आप ओटीएम ऑप्शन को बाय करेंगे। अभी मैं आपको एग्जैक्टली अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पर दिखाऊंगा कि किस तरीके से स्ट्रैटेजी बनेगी, कितना प्रॉफिट लॉस होगा, सब बताऊंगा मैं आपको, बट अभी कंसेप्ट क्लियर करते हैं। जब मैंने एट द money option को बेचा तो पहले आप एक चीज मुझे बताइए, जो ऑप्शन है वो महंगा कब होगा? एट द money पर महंगा होगा या आउट ऑफ द money पर महंगा होगा? आप कहोगे सर एट द money पर महंगा होगा और इन द money पर और भी ज्यादा महंगा हो सकता है। तो आप चाहो तो एट द money या इन द money में से कोई भी ऑप्शन को बेच सकते हो। एग्जाम्पल के लिए मान लेते हैं nifty सत्रह हजार पर है, आपने मान लिया जी nifty सत्रह हजार पर है। अगर आपने सत्रह हजार का ऑप्शन एट द money पर, सत्रह हजार अभी चल रही है nifty, तो एट द money सत्रह हजार पर आपने देखा कि पुट ऑप्शन कितने का है। एग्जाम्पल के लिए मान लेते हैं एक सौ तीस रुपए का आपको प्राइस दिखा, वन थर्टी रुपीज आपको प्राइस दिखा कि एक सौ तीस रुपए का है। तो अब मुझे जरा बताइए, अगर मार्केट में आपने बेचा है तो आप क्या एक्सपेक्ट कर रहे हो कि मार्केट ऊपर जाए? You are expecting market ऊपर जाए, बट अब हम बात करते हैं मार्केट ऊपर चली गई, अच्छी खासी ऊपर चली गई, मार्केट ऊपर चली गई, तो नुकसान किसका होगा? आप कहोगे नुकसान उसका होगा जिसने पुट ऑप्शन को खरीदा, उसका नुकसान होगा, वो चाह रहा था मार्केट गिरे और मार्केट ऊपर चली गई। तो आपका मैक्सिमम प्रॉफिट कितना हो सकता है? आप कहोगे सर एक लॉट पर मैक्सिमम प्रॉफिट, मैं अभी आप ही कैलकुलेट करने वाले हो, आपने बोला सर ऑप्शन का प्राइस चल रहा है एक सौ तीस रुपये और हमारा पचास रुपये का लॉट है, तो सर यहीं से हम मल्टीप्लाई कर लेते हैं, आपके सामने आ गया कि जी पैंसठ सौ रुपये का मोटा मोटा हमें मैक्सिमम प्रॉफिट हो सकता है। बहुत बढ़िया। क्यों लॉस क्यों हो जाएगा उस इंसान का? क्योंकि एक तो प्राइस गिर गया, मार्केट नीचे नहीं गई, मार्केट ऊपर चली गई, तो जो पुट ऑप्शन था उसका प्राइस गिर जाएगा। अब जब गिरेगा तो फायदा किससे होता है? सेलर को फायदा होता है, वो पैसा सेलर की जेब में जाता है, तो वो सेलर को प्रॉफिट हो जाएगा। और अगर टाइम निकल गया, मान लेते हैं एक्सपायरी तक, जो नियर टू एक्सपायरी है, एक्सपायरी तक हुआ क्या, मार्केट नीचे गई ही नहीं, तो ये एक सौ तीस रुपए ऑलमोस्ट जीरो हो जाएगा।
तो क्योंकि जीरो हो जाएगा तो एक सौ तीस रुपए का आपको मुनाफा होगा इंटू पचास, एक लॉट पे पैंसठ सौ कमाओगे। अगर आपने दस लॉट बेच दिए तो पैंसठ हजार रुपए भी कमा सकते हो एंड सो ऑन। आप उस हिसाब से मल्टीप्लाई कर सकते हो। थोड़ी खिचड़ी पक गई है इसलिए मैं थोड़ा सा साइड करके अभी इसी कंसेप्ट को और भी क्लियर करता हूँ। अब ये तो हुआ कि मैंने मार्केट में सेल कर दिया था at the money option, but अगर मार्केट गिर जाती तो क्या होता? तो आपको अनलिमिटेड नुकसान होता। अभी स्क्रीन पर दिखाऊंगा आपको। अगर मार्केट गिर जाती, सत्रह हजार से मार्केट आ गई सोलह हजार, बाप रे बाप, बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा आपका। तो इस नुकसान को बचाने के लिए, आप कह लो इस नुकसान का इंश्योरेंस कराने के लिए या अपनी पोजीशन को हेज करने के लिए, अगर हम टेक्निकल टर्म में बोलें तो हम एक आउट ऑफ the money का पुट ऑप्शन को खरीद लेंगे। अब इसका मतलब क्या हुआ? अब मान लीजिए मैंने सोलह हजार आठ सौ पचास, अब ये सोलह हजार आठ सौ पचास क्या हुआ? मेरे लिए सोलह हजार आठ सौ पचास आउट ऑफ द money हो गया, जब मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि मार्केट गिरेगी, पुट ऑप्शन के लिए आउट ऑफ द money हो गया। इसका प्रीमियम मुझे कम देना पड़ेगा। एग्जाम्पल के लिए मान लेते हैं मुझे साठ रुपए का प्रीमियम देना पड़ता है। अगर मैं साठ रुपए का प्रीमियम पे करता हूं सोलह हजार आठ सौ पचास रुपए के लिए इंटू पचास, तो मेरी इन्वेस्टमेंट कितनी हो गई? मात्र तीन हजार रुपए। अब ये तीन हजार रुपए लगा के मेरा प्रॉफिट कम हो जाएगा। प्रॉफिट कैसे कम हो जाएगा? मेरा मैक्स प्रॉफिट आ रहा था पैंसठ सौ, क्योंकि मुझे एक सौ तीस रुपए का मुनाफा हो रहा था। ये एक सौ तीस रुपए मुझे मिल रहे थे, प्लस में थे ये। बट जैसे ही मैंने एक ऑप्शन को खरीदा, मैंने प्रीमियम को पे किया है, साठ रुपए का प्रीमियम पे किया है, माइनस सिक्सटी, तो मेरा जो प्रॉफिट होगा सेवेंटी रुपीज का ही होगा इंटू पचास, तो अब मेरा मैक्स प्रॉफिट सिर्फ थर्टी फाइव हंड्रेड रुपीज का रह गया। आपके सामने चीजें समझ आ रही हैं आपको? अगर सर इतनी मैथमेटिक्स आप समझा रहे हो, वेल ये सब कंसेप्ट क्लियर करने के लिए आपको समझना जरूरी है। आपके लिए option strategy builder software available है, एग्जाम्पल Sensibull अवेलेबल है, मैं आपको दिखा भी दूंगा, डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में लिंक भी डाल दूंगा मैं Sensibull का। तो आप लोगों को ना इतना सब कुछ नहीं करना पड़ेगा, स्ट्रैटेजी बनी बनाई मिलती है, तो उसे आप यूज कर सकते हो। आपको बस अपना व्यू क्लियर होना चाहिए कि मार्केट में होने क्या वाला है। अब यहां पर समझिए, अब मेरा मैक्स प्रॉफिट कम हो गया, पैंतीस रुपए का प्रॉफिट रह गया एक लॉट पे। अगर मैं दस लॉट में trade करूंगा तो उस हिसाब से पैंतीस हजार का मेरा मैक्सिमम प्रॉफिट हो गया। बट सर आपका लॉस जो है वो जो अनलिमिटेड हो सकता था, जो अगर सत्रह हजार से मार्केट टूट के अगर सोलह हजार आ जाती तो होश उड़ जाते आपके, वो नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि अगर ये पुट ऑप्शन जो हमने खरीदा हुआ है ये हमें एक इंश्योरेंस प्रोवाइड करेगा। कैसे इंश्योरेंस प्रोवाइड करेगा? यहां पे तो मेरा नुकसान हो रहा है जो पोजीशन को मैंने सेल किया हुआ है, और यहां पे मुझे प्रॉफिट होगा, वहां पे मुझे अनलिमिटेड नुकसान होगा तो यहां पे मुझे अनलिमिटेड प्रॉफिट होगा, मेरी पोजीशन हेज हो जाएगी।
तो अब एक बार स्क्रीन पर देखते हैं कि मेरा मैक्सिमम प्रॉफिट और मैक्सिमम लॉस कितना होगा। I hope आपको कंसेप्ट क्लियर हो रहे होंगे। कंसेप्ट क्लियर होने ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। अब हम यहाँ पर Sensibull पर आ चुके हैं। Sensibull का लिंक डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में है, तो आप भी जाके Sensibull पे लॉगिन कर सकते हैं। आपको सिंपली यहाँ पर जाके स्ट्रैटेजी बिल्डर पर क्लिक करना है, आप क्लिक करेंगे तो इसी तरीके से रेडीमेड स्ट्रैटेजीज यहाँ पर है। तो अभी हम बात कर रहे थे Bull Put Spread की, हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। अब आप Bull Put Spread को देखिए, यहाँ पे nifty चल रहा है सत्रह हज़ार एक सौ के आसपास, तो सत्रह हज़ार एक सौ चल रहा है, तो एट द money ऑप्शन क्या हुआ पुट का, यहाँ पे सत्रह हज़ार एक सौ पे पुट, और मैंने जैसे एग्जाम्पल लिया था तो यहाँ पे वन थर्टी रुपीज के आसपास आप देख सकते हो कि इसका प्राइस चल रहा है। अब अगर हम इसे बेच देंगे, अगर हम पुट को बेच देंगे तो हम मैक्सिमम कितना पैसा कमा सकते हैं, मैंने आपको बताया था एक सौ तीस रुपए का प्रीमियम ये हम पूरा का पूरा कमा सकते हैं एक्सपायरी तक। और अगर हमने एक बाय भी किया हेज करने के लिए अपनी पोजीशन को, तो यहाँ पे जो हमने बाय किया वो हमने out of the money option लिया। मैंने एग्जांपल दिया था आपको सोलह आठ सौ पचास का, यहाँ पे आठ सौ पचास भी कर सकते हो आप चाहो तो। तो मैं आठ सौ पचास को भी चाहूँ तो यहाँ पे बाय कर सकता हूँ। तो यहाँ पे फोर्टी नाइन रुपीज़ का ऑल तो सस्ता है, और जिस हिसाब से यहाँ पे रेडीमेड आ रहा है सोलह नौ सौ आ रहा है, तो सोलह नौ सौ पे जाके आप देख सकते हो कि फिफ्टी एट रुपीज़ का रेट चल रहा है। तो ये दोनों out of the money option है। अब अगर आपने ऐसा किया तो होगा क्या, एक तो ये एक सौ तीस रुपये आप पूरे के पूरे कमाने वाले हो, और क्योंकि आपका व्यू क्या है बुलिश है, और आप मैक्सिमम लॉस क्या करोगे, मैक्सिमम लॉस करोगे आप फिफ्टी एट रुपीज। तो यहाँ पे आपका मैक्स प्रॉफिट पहले ही कैलकुलेट हो गया कि पैंतीस सौ रुपए का प्रॉफिट होगा, और मैक्स लॉस क्या होगा, आपका मैक्स लॉस हो सकता है ऑलमोस्ट साढ़े छह हजार रुपए का। यहाँ पे ब्रेक इवन पॉइंट देखो, nifty चल रहा है सत्रह एक सौ पे, बट जो ब्रेक इवन है वो सत्रह हजार अट्ठाईस रुपए का है ब्रेक इवन। इसका मतलब क्या है, अगर एक्सपायरी तक आपका व्यू ठीक नहीं भी हुआ, nifty गिर भी गया, मान लेते हैं यहां पर हम बात कर रहे थे, तो यहां पर देखिए सत्रह हजार चालीस भी आ गया, साठ पॉइंट गिर भी गया, तब भी आप प्लस में ही रहोगे, आपका नुकसान नहीं होगा। अब यहाँ पे मैक्स आपका प्रॉफिट पहले से ही आपको पता है, मैक्स लॉस आपका पहले से ही पता है, और यहाँ पे आपको फंड्स नीडेड भी दिख रहा है, तीस हजार रुपए आपको दिख रहा है। अब आपको लग रहा होगा कि अगर हमें पहले से ही पता है कि मार्केट ऊपर जाएगी तो यार मैं इसे खरीदूं क्यों, मैं अपनी पोजीशन को हेज क्यों करूं। मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे आपका मैक्स लॉस पहले ही दिख रहा है, बट जैसे ही आप यहाँ पे ये तीन हजार रुपए का ऑलमोस्ट रिस्क लेने के लिए रेडी नहीं हो, आप जैसे ही इसे हटा दोगे, आप देखो आपका मैक्स लॉस आ जाएगा ऑलमोस्ट साढ़े आठ लाख रुपए। आप देख रहे हो अनलिमिटेड लॉस हो सकता है। प्रॉफिट आपका उतना ही होगा, आपका प्रॉफिट साढ़े तीन हजार से पैंसठ सौ रुपये हो गया, तो तीन हजार रुपये जो आप बचा रहे थे वो यहाँ पे आप कमा सकते हो, बट यहाँ पे आपका लॉस होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। सो, ये हो गया नेक्ड ऑप्शन में trade करना। बट जैसे आपने स्ट्रैटेजी बनाई, आपने अपनी पोजीशन को हेज कर दिया, तो आप प्रॉफिट कमाओगे अगर मार्केट ऊपर जाएगी, आप प्रॉफिट कमाओगे थीटा डिके की वजह से। जैसे जैसे थीटा आपको पता है कि ऑप्शन का जो प्राइस है वो कम होता है, यहाँ पर देखो जैसे जैसे यहाँ पे टाइम पास होगा, जैसे टाइम निकलता जाएगा, एक्सपायरी के नियर आते जाएंगे, वैसे वैसे options का जो प्राइस है वो कम होता जाएगा। ऑप्शन का प्राइस होगा तो कम होगा तो सेलर को फायदा होगा, बायर का नुकसान होगा। तो अब आपको कंसेप्ट क्लियर हो रहा होगा। ये आज आपने सीखा है Bull Put Spread बनाना। आप कोई भी स्ट्रैटेजी सीख रहे हो, अब मेरी बात को समझना, आप कोई भी स्ट्रैटेजी सीख रहे हो, ये स्ट्रैटेजीज को ना जब तक हम रेगुलरली अप्लाई नहीं करेंगे, मैं आपको जेन्युइन बता रहा हूँ, अगर आपको प्रोफेशनल ट्रेडर बनना है तो आपको कोई भी स्ट्रैटेजी को कम से कम सौ बार अप्लाई करना है। अब चाहे आप पेपर trade करके अप्लाई कर लो, चाहे रियल में अप्लाई कर लो, आपको यहाँ पे सौ बार अप्लाई करना है। उसका फायदा क्या होगा, सौ बार में आपको पता लगेगा, पहले तो आपका प्राइस एक्शन और आपकी एनालिसिस सही होनी चाहिए, तो हो सकता है तीस बार आपका नुकसान हो जाए सौ में से, मतलब तीस बार हो सकता है आपको लगे यार मेरा नुकसान हो गया या स्ट्रैटेजी ने काम नहीं किया। स्ट्रैटेजी ने काम नहीं किया ऐसा नहीं होगा, क्योंकि आपका व्यू जो है वो गलत हो सकता है। तो स्ट्रैटेजीज तो आपके सामने है, वो पहले ही बता रही है प्रॉफिट और लॉस कितना होगा। तो हो सकता है तीस बार आपका नुकसान हो और सत्तर बार आपका प्रॉफिट हो। बट अगर आप रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो के हिसाब से चलोगे, आप कर क्या रहे हो यहाँ पे, आप ना बहुत सारे लॉस नहीं कर रहे, पागलपंती नहीं कर रहे यहाँ पे। पागलपंती क्या है कि भैया मैं नेक्स्ट ऑप्शन में trade करूं और आपके हिसाब से मार्केट नहीं गई तो आप बहुत सारा नुकसान कर लेते हो, लोग ऐसा करते हैं। बट जब आप स्ट्रैटेजी बनाते हो आपको पता है आप कम कमा रहे हो, कोई बात नहीं, बट आप रेगुलर कमा रहे हो। तो सत्तर बार कमाया और तीस बार गवाया, तो आप अपना फिर प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट देखना और आपको पता लगेगा आपने पैसा कमाया है। इन स्ट्रैटेजीज को यूज करने का ये फायदा है। और देखो जब आप स्ट्रैटेजी बनाते हो ना, एक चीज मैं आपको और दिखाता हूँ, नेक्स्ट ऑप्शन में ऑप्शन सेलिंग तो वैसे ही बहुत कम लोग करते हैं, बट जब आप स्ट्रैटेजी बना लेते हो, अगर आप सिर्फ सेल करते हैं, मैं यहाँ पे आपको पहले ही दिखा देता हूँ, फंड्स नीडेड इस स्ट्रैटेजी के लिए आपको Sensibull ऑलरेडी बना देता है, अदरवाइज आपका Upstox पे अकाउंट होगा तो आप गूगल पे लिख दीजिएगा Upstox मार्जिन कैलकुलेटर, तो आप जो भी स्ट्रैटेजी बनाने वाले हो उसमें आप अपना मार्जिन देख सकते हो कितने फंड्स रिक्वायर्ड होंगे। तो Upstox मार्जिन कैलकुलेटर आप गूगल पे भी लिख दोगे तो आपको पता लग जाएगा। तो यहाँ पे अगर आप सिर्फ नेक्स्ट ऑप्शन में trade करते हैं, आप सिर्फ सेल करते तो आप देखो आपको फंड्स नीडेड एक लाख रुपए होते हैं। और इस स्ट्रैटेजी को बनाने के लिए क्योंकि आपने पुट खरीद लिया, आपने हेज कर दिया अपनी पोजीशन को, तो फंड्स नीडेड कम हो जाते हैं, सत्तर हज़ार रुपये कम चाहिए, सिर्फ तीस हज़ार में काम हो रहा है। और तीस हज़ार लगा के तीस हज़ार का अगर हम अपना कैपिटल यूज़ कर रहे हैं और हम तीन हज़ार रुपये कमा लेते हैं तो अपने टेन परसेंट कमा लिया ऑलमोस्ट। अगर आप ठीक होते हो, आपकी विजन ठीक होता है, ज़रूरी नहीं आप तीन हज़ार कमाओ, पहले भी निकल सकते हो, आप दो हज़ार के प्रॉफिट पे भी बाहर निकल सकते हो। तो इट इज़ नॉट रिक्वायर्ड कि तीन हज़ार का वेट करना है, बट द थिंग इज आप कम कमा रहे हो बट आपके प्रॉफिट मेकिंग के चांसेस बढ़ जाते हैं। ठीक है, जब आप स्ट्रैटेजीज को यूज करते हो, यहाँ पे 57% है, बट अगर आप नेक्स्ट ऑप्शन में trade करोगे तो यहाँ पर देखो सिर्फ 26% चांसेस हैं, प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट सिर्फ 26% रह गई। और जैसी आपने स्ट्रैटेजी बनाई आपकी प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट 57% हो गई। तो चीज़ें आई होप आपको समझ आ रही होंगी, आपको कंसेप्ट्स क्लियर हो रहे होंगे, एंड जैसे जैसे कंसेप्ट्स क्लियर हो रहे हैं वैसे वैसे you are becoming a professional trader. देखो मेरा काम क्या है कि आपको चीज़ें सिखाना, स्ट्रैटेजीज बताना, आपको स्किल्स देना।
ये स्ट्रैटेजी सीखने के लिए लोग बहुत पैसे भी लगाते हैं, बट फ्री में सिखाने का एक ही पर्पस है यार, तुम लोग ना लॉस ना करो। So I hope you are enjoying this series. अगर आप एंजॉय कर रहे हो तो इस सीरीज को आप अपने फ्रेंड सर्कल के साथ जरूर शेयर कीजिए, खासकर इस वीडियो को। option strategies की पूरी सीरीज हमने बना दी है, एक प्लेलिस्ट बना दी है। तो अगर आप नए हैं और आपको हो सकता है चीज़ें नहीं समझ आई तो एक तो इस वीडियो को कई बार देखिएगा और आप पूरी प्लेलिस्ट को देखिए, स्टार्टिंग से देखेंगे तो कंसेप्ट एक के बाद एक सारे क्लियर होते चले जाएंगे। So finally I hope you are enjoying. अगर आपका अभी तक डीमेट अकाउंट ही नहीं खुला हुआ तो डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में लीडिंग ब्रोकर्स के लिंक है, तो आप अपना किसी भी ब्रोकर के साथ डीमेट अकाउंट खुलवा सकते हैं। प्लस Sensibull का भी लिंक डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में है। If you are watching this video on Facebook, आप फॉलो कर सकते हैं, यूट्यूब पे देख रहे हैं सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन पे क्लिक कर सकते हैं। अगर आपके कुछ सवाल हैं तो आप कमेंट्स में पूछ सकते हैं, हम अगली वीडियोस में उनका आंसर देने की कोशिश करेंगे। All right, I will see you in the next video. Till that time, you go self made.